हाई एवरिवन, स्वागत हैं आपका Shades of Food Kitchen में आज मैं आपके लिए लाई हूँ राई की मिर्च का अचार बगेर तेल के बनने वाला ये तीखा सा अचार सभी को बहुत पसंद आएगा तो इसके लिए आप अपनी पसंद की मिर्च मोटी वाली या बारिक वाली चैसी भी आपको पसंद हो ले सकते हैं उन्हें धोकर पॉंच कर बीच में से चीरा लगा लेंगे अब इसमें भरने के लिए पिसी हुई राई, सौंफ, दाना मेति और नमक लेंगे बस चार इंक्रीडेंट से ये हमारा मिर्च का अचार तयार है, राजस्थान में तो इसे बहुत बनाया जाता है और बहुत पसंद किया जाता है, आप एक बाद जरूर ट्राय कीजिए रेसिपी और मुझे बताइए कमेंट्स में कि आपको रेसिपी कैसी लगी अब इस तरीके से सारे मसाले को मिर्चियों में भर लेंगे, अगर आप मोटी मिर्च लेते हैं तो मसाला थोड़ा कम भरिए और इस तरीके से भर कर आप दो से तीन दिन बार ये अचार खाने के लिए तैयार हो जाता है, दस से पंद्रा दिन तक आप इसे बहार भी रख सक और अगर आपको लंबे टाइम तक चलाना है तो आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखिए, बहुत ही टेस्टी अचार होता है, जब एक सबजी और चपाती के संग कुछ स्पाइसी बाइट से ही होता है, तो ये अचार वहाँ परफेक्ट है, आप ज़रूर ट्राय नाइक, कमेंट, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक्याँ